Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए Daily Current Affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में देखिए हम 19 जून 2023 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। देखिए लास्ट सेशन में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि 32वां सरस्वती सम्मान हाल ही में किसे प्रदान किया गया है। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट था और आप सभी ने कमेंट में बिल्कुल सही आंसर दिया है कि 32वां सरस्वती सम्मान हाल ही में तमिल लेखिका शिवशंकरी को उनके उपन्यास सूर्यवंशम के लिए दिया गया है, जो कि 2019 में प्रकाशित हुआ था। आज के इस सेशन में भी आपके लिए काफ़ी interesting question of the day होने वाला है, इसीलिए एंड तक बने रहिएगा। पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो crazy gk trick के एप्लीकेशन से या फिर crazy gk trick के टेलीग्राम से फ्री ऑफ कॉस्ट उसको डाउनलोड कर सकते हैं आप। आइए सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं आज के करंट अफेयर का। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के अंतर्गत साइंस ट्वेंटी के दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ है? तो देखिए आप सभी जानते हैं कि 2023 में जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है वो भारत को सौंपी गई है। अब इसी के अंतर्गत साइंस ट्वेंटी के दो दिवसीय शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वो मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। अब इस साइंस सम्मेलन की थीम की बात करें तो देखिए connecting science to society and culture 2023 में साइंस ट्वेंटी के दो दिवसीय सम्मेलन की थीम है। आयोजन मध्य प्रदेश के भोपाल में किया गया है। जी ट्वेंटी की अगर हम बात करें कि यह संगठन क्या है तो देखिए ये जो संगठन है वर्ल्ड की ट्वेंटी प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नर्स का एक संगठन है, जिसमें देखिए 19 देश और यूरोपीय संघ शामिल है, इसीलिए इसे जी ट्वेंटी के नाम से जाना जाता है। इस संगठन की स्थापना 1999 में की गई थी और नरेंद्र मोदी वर्तमान में इसके अध्यक्ष है, क्योंकि इसकी अध्यक्षता 2023 में इंडिया कर रहा है। तो जी ट्वेंटी के अंतर्गत साइंस ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन हाल ही में मध्य प्रदेश के भोपाल में किया गया है। आगे आ जाइए, बिहू कुह महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? बिहू कुह महोत्सव की बात करें तो ये अरुणाचल प्रदेश में जनजातियों में काफी प्रचलित महोत्सव है। अरुणाचल प्रदेश में देखिए तांगसा जनजाति के लोग निवास करते हैं, इन्हीं के मध्य में बिहू कुह महोत्सव मनाया जाता है। तो आंसर तो अरुणाचल प्रदेश हो गया, क्योंकि पर्टिकुलर प्लेस पूछा गया है, स्टेट पूछा गया है। अब यह महोत्सव किससे रिलेट करता है? तो देखिए बिहू कुहू का अर्थ यहाँ पर धान रोपाई उत्सव है, मतलब कृषि मौसम की शुरुआत में वहाँ की जनजाति के द्वारा ये महोत्सव मनाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश में इस जनजाति के मध्य में देखिए ये मान्यता है कि इस महोत्सव को मनाने से वहाँ पर कृषि की पैदावार बम्पर हो सकती है। तो ये एक धान रोपाई महोत्सव है फ्रेंड्स, जो कि अरुणाचल प्रदेश राज्य में मनाया जाता है। अब तांगसी जनजाति की अगर हम बात करें तो ये भारत में अरुणाचल प्रदेश के चांगलांग जिले में तो पाई ही जाती है।
इसके अलावा म्यांमार के सांगेंग क्षेत्र के सीमा क्षेत्रों में भी इस जनजाति का निवास स्थान देखने को मिलता है। तांगसा जनजाति के द्वारा ही अरुणाचल प्रदेश में विहु कुह उत्सव मनाया जाता है। इसके अलावा देखिए अरुणाचल प्रदेश के अन्य प्रमुख उत्सव की बात करें तो तम लड्डू महोत्सव, मोपिन त्योहार, सोलुंग त्योहार, जायरो संगीत उत्सव, ड्रिय त्योहार, चालो लोकु उत्सव और बूरी बूट त्योहार, ये सभी अरुणाचल प्रदेश के अन्य प्रमुख महोत्सव है। जिसकी हमने अभी बात की विहु कुह उत्सव, ये भी अरुणाचल प्रदेश राज्य में ही मनाया जाता है। आगे देखिए, हाल ही में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज 2023 किसे प्रदान किया गया? तो देखिए हाल ही में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज की अगर हम बात करें तो ये इतिहासकार रामचंद्र गुहा को दिया गया है। इनकी ऐतिहासिक जीवनी rebels against the Raj, western fighter for India's freedom, इसके लिए इन्हें हाल ही में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। देखिए रामचंद्र गुहा ने अपनी इस हिस्टोरिकल बायोग्राफी में सात विदेशियों का उल्लेख किया है, जिसमें चार ब्रिटिश, दो अमेरिकी और एक आयरिश है। इन सातों ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारत की आज़ादी की लड़ाई में भाग लिया था। इन सात लोगों में देखिए आयरलैंड की एनी बेसेंट भी सम्मिलित है। तो इन सात विदेशियों का फ्रीडम फाइटर का जिक्र यहाँ पर इतिहासकार गुहा ने अपनी किताब में किया है। इसी के लिए इन्हें हाल ही में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड अवार्ड दिया गया है। इस पुरस्कार की अगर हम बात करें तो देखिए 2003 में यह ब्रिटिश इतिहासकार एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड की स्मृति में शुरू किया गया था। हर साल देखिए किसी हिस्टोरिकल बायोग्राफी को इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। 2023 में यह पुरस्कार भारत के इतिहासकार रामचंद्र गुहा को दिया गया है। हाल ही में किसने नेशनल टाइम रिलीज स्टडी 2023 रिपोर्ट जारी की है? तो national time release study 2023 report central board of indirect taxes and custom के द्वारा हाल ही में जारी की गई। आंसर ले लेते हैं पहले, आंसर ए हो जाएगा। अब रिपोर्ट किससे रिलेट करती है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए ये जो रिपोर्ट है इसका उद्देश्य भारत में कार्गो रिलीज टाइम का देखिए मापन करना है। मतलब पोर्ट तक अगर कोई वस्तु आई है, कोई सामान आया है, तो उसे गंतव्य तक पहुँचने में, मतलब जहाँ पर उस सामान को भेजना है वहाँ तक पहुँचने में कितना समय लग रहा है, क्लियरेंस लेने में कितना समय लग रहा है भारत में, इन सभी के आंकड़ों को ये रिपोर्ट प्रस्तुत करती है। सीबीआईसी की इस रिपोर्ट के अनुसार देखिए पिछले कुछ सालों में भारत में कार्गो रिलीज का समय कम हुआ है और इसके अलावा भारत में इंपोर्ट आउटपुट टाइम में भी सुधार हुआ है। तो नेशनल टाइम रिलीज स्टडी 2023 रिपोर्ट हाल ही में सीबीआईसी के द्वारा जारी की गई है, जो कि देखिए वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग का एक हिस्सा है। 2018 में इसे central board of excise and customs के नाम से जाना जाता था और 2018 से इसका नाम चेंज करके central board of indirect taxes and custom कर दिया गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट के फाइनेंस मिनिस्ट्री की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसे याद रखिएगा और इसकी रिपोर्ट को भी याद रखिएगा।
आगे आते हैं, हाल ही में सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स चर्चा में रहे, यह बॉन्ड किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो देखिए, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स को भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। भारत सरकार के द्वारा सबसे पहली बार इसे 2015 में लॉन्च किया गया था। ये एक स्कीम के तहत लाए जाते हैं जिसे देखिए भारत सरकार के द्वारा 2015 में लॉन्च किया गया था। अब सॉवरेन गोल्ड स्कीम एक्चुअल में होती क्या है? तो देखिए, यह सरकार की तरफ से शुरू की गई एक खास पहल है जो कि भारत में गोल्ड की फिजिकल मांग को कम करने में मदद करती है। यह सरकारी गोल्ड बॉन्ड योजना भारत में 2015 में शुरू की गई थी। इसका जारीकर्ता वर्तमान में आरबीआई है। हाल ही में चर्चा में रहे खिलाड़ी रोनाल्डो सिंह का संबंध किस खेल से है? तो देखिए, रोनाल्डो सिंह की अगर हम बात करें तो ये भारत के बहुत ही फेमस साइकिलिस्ट हैं। इनका संबंध साइकिलिंग से है फ्रेंड्स। अब सुर्खियों में क्यों रहे हैं, ये क्वेश्चन आता है। तो देखिए, रोनाल्डो सिंह ने पुरुषों के स्प्रिंट क्वालिफिकेशन में एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया है। इन्होंने देखिए 9.877 सेकेंड का समय निकालकर मलेशिया के नियाली में आयोजित एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप में 10वां स्थान हासिल किया है। और इस तरह से रोनाल्डो सिंह साइकिलिंग में भारत की ओर से एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाने में कामयाब रहे हैं। तो रोनाल्डो सिंह का संबंध साइकिलिंग से है, याद रखिएगा। हाल ही में किसे नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के चेयरमैन और एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड जो कि भारत सरकार की एक उर्वरक कंपनी है फ्रेंड्स, हाल ही में इसके नए चेयरमैन और एमडी यू सरवनन बनाए गए हैं। आंसर ए हो जाएगा, यू सरवनन को नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड का हाल ही में चेयरमैन और एमडी बनाया गया है। जैसा कि अभी हमने बात की नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के बारे में, इस कंपनी की स्थापना देखिए 1974 में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। ये भारत में सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी उर्वरक कंपनियों में से एक है फ्रेंड्स, जो कि भारत की एक मिनी रत्न कंपनी भी है। हाल ही में यू सरवनन इसके नए चेयरमैन और एमडी बनाए गए हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। हाल ही में राष्ट्रीय विधायक सम्मेलन का आयोजन कहाँ प्रारंभ हुआ? तो देखिए, भारत में पहली बार राष्ट्रीय विधायक सम्मेलन का आयोजन मुंबई में हुआ है। महाराष्ट्र के मुंबई में देखिए 3 दिवसीय इस सम्मेलन का जो आयोजन है वो 15 जून से लेकर 17 जून तक मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में किया गया है। इस सम्मेलन का इनॉग्रेशन भारत के लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला द्वारा किया गया। अब देखिए, इस सम्मेलन के पर्पस की बात करें कि इस पहले विधायक सम्मेलन को आयोजित करवाने का उद्देश्य क्या था, तो देखिए विभिन्न राज्यों की विधायिका के मध्य में सामंजस्य स्थापित करना और विधायी प्रक्रिया की दक्षता को बढ़ाने का प्रयास करना इस सम्मेलन को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। तो पहला राष्ट्रीय विधायक सम्मेलन हाल ही में मुंबई में आयोजित किया गया है।
बैंकॉक विजन 2030 का संबंध किस ऑर्गेनाइजेशन से है? तो बैंकॉक विजन 2030 का संबंध बिम्स्टेक से है। बिम्स्टेक की बात करें तो देखिए इस साल के अंत में इसकी बैठक का जो आयोजन है ये थाईलैंड के बैंकॉक में किया जाएगा और इसी सम्मेलन में बैंकॉक विजन 2030 भी अपनाया जाएगा। अब देखिए इस विजन की बात करें कि बैंकॉक विजन 2030 एक्चुअल में क्या है, तो देखिए सदस्य देशों के मध्य में शांति और आर्थिक स्थिरता के साथ बिम्स्टेक संगठन को और बढ़ावा देना और मजबूत करना इस बैंकॉक विजन 2030 का मुख्य उद्देश्य है। ये जो विजन है मोस्टली देखिए तीन एस्पेक्ट पर फोकस करता है, जैसे क्षेत्रीय कनेक्टिविटी को बढ़ावा देना सदस्य राष्ट्रों के मध्य में, सभी हितधारकों को शामिल करना और बिम्स्टेक की आंतरिक शांति को बढ़ावा देना, आंतरिक शक्ति को बढ़ावा देना इस बैंकॉक विजन 2030 का मुख्य उद्देश्य है। बिम्स्टेक के बारे में आपने काफ़ी बार सुना होगा। ये एक क्षेत्रीय संगठन है फ्रेंड्स, जिसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को बैंकॉक में की गई थी। इसका मुख्यालय बांग्लादेश के ढाका में स्थित है। सदस्य देशों की बात करें, मेंबर कंट्रीज की बात करें तो Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Bhutan और नेपाल, ये सभी बिम्स्टेक के सदस्य देश हैं। 2023 में बिम्स्टेक की बैठक का आयोजन थाईलैंड के बैंकॉक में किया जाने वाला है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन देखिए आज का, चर्चित एशेज टेस्ट सीरीज किन देशों के मध्य में खेली जाती है? तो देखिए इस टेस्ट सीरीज की अगर हम बात करें तो आईसीसी के द्वारा इसे कंडक्ट कराया जाता है, जो कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मध्य में खेली जाती है। ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मध्य में देखिए पाँच क्रिकेट मैचों की ये जो टेस्ट सीरीज है, हाल ही में इसकी शुरुआत इंग्लैंड के बर्मिंघम में की गई है। इस टेस्ट सीरीज में देखिए इंग्लैंड के कप्तान बेन स्टोक्स हैं और ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस हैं। अब जब भी इसका समापन होगा तब हम देखेंगे कि इसमें विनर कौन सा देश रहा है। लेकिन अभी के लिए केवल इतना याद रख लीजिए कि एशेज टेस्ट सीरीज जो है ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मध्य में खेली जाती है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने 19 जून 2023 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में हम प्रमुख निधन को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, जो कि हमें हाल ही में मई जून के माह में देखने को मिले हैं। पहला देखिए, प्रसिद्ध वैज्ञानिक और केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान के पूर्व निदेशक डॉक्टर एन गोपाल कृष्णन का हाल ही में 68 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। पश्चिम बंगाल के इतिहासकार रणजीत गुहा का हाल ही में 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया। साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता बंगाली साहित्यकार समरेश मजुमदार का हाल ही में निधन हो गया। इन्होंने देखिए पश्चिम बंगाल के एक निजी अस्पताल में अपनी अंतिम साँसें ली है। आगे आ जाइए, हाल ही में भारतीय अमेरिकी विकास अर्थशास्त्री और पद्म भूषण से सम्मानित पद्मा देसाई का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इनका निधन देखिए यूएसए के न्यूयॉर्क में हुआ है। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज टेनिस प्लेयर ओवन डेविडसन का 79 वर्ष की आयु में निधन हो गया है।
दक्षिण भारतीय फिल्म अभिनेता श्री शरत बाबू का निधन हो गया। और इसके अलावा आंध्र प्रदेश के तेलुगु कहानीकार और साहित्यकार केतु विश्वनाथ रेड्डी का भी हाल ही में निधन हो गया है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने मई जून माह में हुए प्रमुख निधन को डिस्कस कर लिया। ये सभी फैक्ट फ्रेंड्स ऐसे हैं जो कि हमें एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसीलिए अगर कोई कंफ्यूजन हो तो एक बार फिर से रिवाइज करके देख लीजिएगा। अब आ जाइए लास्ट डे के करंट अफेयर में जो करंट अफेयर्स हमने डिस्कस किए थे उनको एक बार हम यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला देखिए, एशिया कप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इस साल एशिया कप 2023 का आयोजन पाकिस्तान और श्रीलंका में संयुक्त रूप से किया जाएगा। हाल ही में चर्चा में रही पोकली चावल की किस्म है। दिल्ली में स्थित Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर प्रधानमंत्री संग्रहालय और सोसाइटी कर दिया गया है। हाल ही में चर्चा में रहा जूली लद्दाख या हेलो लद्दाख कार्यक्रम भारतीय नौसेना का कार्यक्रम है, जो कि हाल ही में लद्दाख में चलाया गया है। राइटर्स इंस्टीट्यूट की डिजिटल न्यूज़ रिपोर्ट 2023 के अनुसार देश के सबसे भरोसेमंद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया संगठन डीडी इंडिया और ऑल इंडिया रेडियो हैं। चर्चा में रही खिलाड़ी अदिति गोपीचंद्र एक तीरंदाजी खिलाड़ी हैं। इसके बाद विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया की अपनी पहली सड़क सुरक्षा परियोजना की शुरुआत बांग्लादेश के ढाका में हाल ही में की है। किस राज्य सरकार ने जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह कर दिया है? तो जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है। जेंडर सोशल नॉर्म्स इंडेक्स को हाल ही में यूएनडीपी के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके बाद लास्ट देखिए, विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस हर साल 17 जून को मनाया जाता है। क्लियर? तो देखिए ये सभी करंट अफेयर हमने लास्ट डे के सेशन में डिस्कस किए थे। अब आ जाइए आज के लिए आपका आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। आई होप सेशन अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल के सेशन में फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।